हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो आज मैं वीडियो बना रहा हूं आप लोगों के लिए कि group d में किस तरह से बहुत अच्छे Marks गेन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप मेरी कुछ बातें सुनो, दो से तीन बातें मैं बोल रहा हूं जो आपको चौंका देंगी। सबसे पहले तो मैं कह रहा हूं कि आपकी वैकेंसी एक लाख नहीं है, ये मान के चलो कि आपकी वैकेंसी एक लाख बीस हज़ार हो गई है। उसके पीछे का क्या रीज़न है वो मैं अभी बताऊँगा। दूसरी चीज़, पेपर को जब भी आप सोल्व करेंगे, चाहे टेस्ट हो या एग्ज़ाम हो, मतलब कोई भी पेपर अगर आपको सोल्व करना है तो उस पेपर में कम से कम दो से तीन बार आपको राउंड मारना ही है। राउंड मारने का मतलब है कि आपको हंड्रेड क्वेश्चन है तो आपको हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन हर हाल में देखना है। मतलब अगर आपने हंड्रेड क्वेश्चन नहीं देखा है तो आप बाकी कैंडिडेट से पीछे हो ही।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
इसका निश्चित रीज़न है कि क्यों हो गए। कई बार क्या होता है, एग्जामिनर बहुत अच्छे से पेपर को सेट करते हैं और लास्ट में जो लास्ट के टेन क्वेश्चन होते हैं कई बार बहुत ईजी क्वेश्चन डाले जाते हैं और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग स्टार्टिंग में ही फंसे रह जाते हैं अपने क्वेश्चंस को देखते हुए। तो इसकी वजह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बच्चों को। बच्चे कहते हैं कि यार इतना हल्का क्वेश्चन आया था, मैंने तो देखा ही नहीं कहाँ आया था, मुझे तो आता था। तो अगर किसी बंदे ने लास्ट तक पेपर देख लिया है तो वो आदमी तो अपने आप ही आप लोगों से आगे हो गया। भाई अगर किसी ने लास्ट तक पेपर देखा है और उसके लास्ट में चार क्वेश्चन मिल गए जो उसे आते थे, तो आप लोग मेहनत करने के बाद भी उससे पीछे रह गए। क्यों? क्योंकि आपने अपनी ज़्यादा चालाकी दिखाई। आप लोग क्या लग गए कि आप लोगों को पेपर सोल्व करने की मतलब आदत है और आप लोगों ने क्या किया कि कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, इस वजह से आप लोग लगे रहे और आपने कोई भी क्वेश्चन छोड़ने की नहीं सोची, जिसकी वजह से आप लोग स्टार्टिंग में फंसे रह गए। लेकिन एक बंदा था चालाक, स्मार्ट स्टडी करता था, उसने यही किया कि भले ही उसे कम आता था लेकिन उसने राउंड मारे पेपर में दो से तीन। इसके क्या फ़ायदे होते हैं? देखो, ये साइकोलॉजी भी कहती है कि अगर आपके पास स्ट्रेस है, अगर आप पेपर देते समय स्ट्रेस्ड हो तो आपके जो क्वेश्चंस आते हुए हैं वो भी भूल जाओगे। लेकिन अगर आपका स्ट्रेस ख़त्म हुआ एग्जाम में तो आप वो क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर सकते हो जो आपको ज़्यादा नहीं आते थे, क्योंकि आपका दिमाग एक्टिव होता है। इसके पीछे रीज़न यह है, आपको करना क्या है, जैसे आप हंड्रेड क्वेश्चन तक पहुंच गए तो आपका माइंड आपको इंस्ट्रक्शन देगा, उसको लगेगा ये कि भाई ऐसा है कि जो तुझे होना था, मतलब जो तुझे आता था वो तो तू अब कर चुका, अभी जितने भी चीज़ें हैं वो तो तेरी पॉजिटिव्स में जाने वाली हैं, मतलब पॉजिटिव है वो, या प्लस में जाएंगी, मतलब जो तुझे करना था वो तो तू कर चुका, अब आगे हो या ना हो, तो इससे क्या होता है, दिमाग बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाता है। अब अगर दिमाग टेंशन फ्री हो गया तो आप क्या है, बड़े आराम से वो क्वेश्चन जो पहली बार में नहीं हुए थे उन क्वेश्चंस को भी अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हो, मैथ्स के या रीजनिंग के, तो वो क्वेश्चंस बन जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि आप पहली बार जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे तो आपसे नहीं बना, लेकिन आप जब सेकंड टाइम लौट के आए तो आपसे वो क्वेश्चन बन गया। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि अगर आप ये सब करते हैं तो आप बहुत अच्छे Marks गेन कर सकते हैं। सबसे पहली टिप यही है।
कि आपको पेपर में कम से कम दो से तीन राउंड मारने ही मारने हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, एक तो ये हो गया कि आपको पेपर में दो से तीन राउंड मारने हैं। दूसरी चीज़ यह है कि कई लोगों का कोई एक सब्जेक्ट मतलब वीक होता है, जैसे कि किसी का वीक है सब्जेक्ट, कोई कह रहा है कि भाई मेरा मैथ्स वीक है, तो आप लोगों को मैथ्स को बिल्कुल नहीं छोड़ देना है। कुछ लोग क्या करते हैं, मैथ्स को बिल्कुल ही छोड़ देंगे। आप लोगों को मैथ्स को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। आप लोगों को देखना है कि मैथ्स से किन चीज़ों का वेटेज ज़्यादा है हमारे एग्जाम में। तो आप लोगों को देखना है कि भाई जैसे work and time, time and work से क्वेश्चन आ ही रहा है हर बार, सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन आ ही रहा है, पाई चार्ट से क्वेश्चन आ रहा है, टेबल से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप क्या करो, सिर्फ इन टॉपिक को कवर कर लो। इससे क्या होगा कि अगर 20 नंबर का या 30 नंबर का या 25 नंबर का आपके पास मैथ्स आ रहा है तो आप लोग 5-10 नंबर तो गेन करोगे ही, उसके अलावा पॉजिटिव्स में भी जा सकते हैं। पॉजिटिव में मतलब प्लस में भी मार्क्स जा सकते हैं, क्योंकि जितने आपको, जितने आपने चैप्टर तैयार किए वो वाले क्वेश्चन तो आप उड़ा ही दोगे। उसके अलावा भी ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल ही नील होगे, कुछ क्वेश्चन और भी कर सकते हो आपकी। ट्रिगोनोमेट्री का सिंपल सा क्वेश्चन आ गया या कोई फॉर्मूला आ गया तो आप उसे भी कर सकते हो। तो इन चीज़ों को ज़रूर ध्यान देना है। एक मैथ्स में ये चीज़ हो गई। अब मान लो कोई बंदा कह रहा है कि यार मेरी करंट नहीं हो पाती, मुझसे करंट नहीं होती, तो भाई इतना दिमाग क्यों लगा रहा है, सारा क्यों पढ़ रहा है? सारा नहीं पढ़ना है, आप लोग सिर्फ कुछ टॉपिक पढ़ लो, लेकिन हाँ ट्रिक से पढ़ो, ज़्यादा मत पढ़ो। क्या करते हैं कुछ लोग, कर रहे हैं बहुत पढ़ रहे हैं, बहुत पढ़ रहे हैं। स्पीडी की एक करंट की बुक आती है, करंट अफेयर्स की ईयरली बुक आती है, उसमें रेलवे के लिए तो मतलब बेस्ट है वो, आप उसे पढ़ो, उसमें टॉपिक वाइज दिया होता है। हाँ कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो कंफ्यूज करते हैं। तो जैसे करंट में है कि करंट में कुछ टॉपिक है, जैसे कि अब टेनिस ग्रैंड स्लैम है, नोबेल प्राइज है, तो कुछ चीज़ों को तो आप ट्रिक से याद करो। बिल्कुल मैं भी कहता हूँ, हमने भी ट्रिक से ही याद किया है, ट्रिक से चीज़ें याद भी रह जाती हैं। अब जैसे टेनिस ग्रैंड स्लैम है, रेलवे की आदत है, रेलवे क्या करता है कि पीछे तक की चीज़ें पूछेगा, मतलब दो साल तक की चीज़ें पूछेगा। अगर हमसे पूछा था, जैसे हम 2018 में दिया तो हमने 2017 की चीज़ें भी पूछ रहा था और 2018 की चीज़ें भी पूछ रहा था। तो ऐसे ही आपके साथ होगा कि अगर 21 में एग्जाम होना है तो आपको 20 की भी चीज़ें पूछेगा, 21 की भी चीज़ें पूछेगा। तो एक तो आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारी चीज़ें कवर करेंगे, और मैं जो कह रहा हूँ जैसे टेनिस ग्रैंड स्लैम है, अब इसमें इतने सारे नाम हो जाते हैं, एक साल में चार होते हैं, अब दो साल का आपको याद करना है तो एक मेंस सिंगल्स के ही आपके पास नाम हो गए आठ। तो अगर आप ऐसे याद करेंगे कि ऑस्ट्रेलियन ओपन इसने जीता, फ्रेंच ओपन इसने जीता, तब तो आप कभी याद नहीं कर पाएंगे। उसकी कुछ ट्रिक्स होती हैं, जैसे मैं स्क्रीन पे लगाऊंगा, ये मेरी ही वीडियो थी दो साल पहले की भी, और मैंने वीडियो बनाई भी थी। तो अगर आप इसे देखेंगे तो देख सकते हैं आप कि मैंने उस टाइम पे याद किया था कि ऑस्ट्रेलियन ओपन लिख लो पहले, फ्रेंच ओपन लिख लो, विंबलडन लिख लो, यूएस ओपन लिख लो, और फिर उसके बाद कितना सिंपल सा है कि देखो क्या होता है, कई बार जो खिलाड़ी टॉप पे चल रहे होते हैं ना, वो टॉप पे ही चलते रहते हैं। जैसे उस समय था रोजर फेडरर और राफेल नडाल और जोकोविच, ये तीन खिलाड़ी थे जो चल रहे थे, तो इन्हीं ने जीते थे। तो हुआ क्या, उसकी ट्रिक बन गई, रोजर नडाल रोजर नडाल, चारों हो गए एक साल के। फिर आया रोजर नडाल जोकोविच जोकोविच, अगले साल के भी कंप्लीट हो गए। तो अगर आप सिर्फ इतना याद कर लेते हैं कि रोजर नडाल रोजर नडाल, तो ऊपर लिख लो ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, विंबलडन ओपन और फिर यूएस ओपन। इसका क्रम याद रखना है कि ये ऐसे होते हैं साल में, एक जनवरी में स्टार्ट होगा, फिर दूसरा ऐसे। इसे क्रम को याद रख के फिर क्रम वाइज ऐसे आप ट्रिक से याद कर लो। इस तरह से आप लोग याद कर सकते हो। और ट्रिक तो कुछ ना कुछ बनानी ही पड़ेंगी। बायो में मैं बता चुका हूँ। बात करते हैं रीजनिंग की, तो रीजनिंग में कुछ टॉपिक हैं जैसे स्टेटमेंट एंड अजम्पशंस है और कंक्लूजन वाला है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन है। इन चीज़ों पे अगर आप ध्यान देते हो और बाकी चीज़ें तो आप लोग कर ही लेते हो। अब कोडिंग डिकोडिंग में कौन बताए कि आप कोडिंग डिकोडिंग कर लो, वो तो आप कर ही लोगे। जिन चीज़ों में प्रॉब्लम होती है या आपको लगता है कि हाँ भाई ये वाली चीज़ें करनी है, तो आप जब टेस्ट दोगे, जैसे मैंने आपको बताया, तो आप टेस्ट आप देना शुरू करो, आपको लगेगा कि ये वाली जो ट्रिक अपनाई आपने कि आप लास्ट तक गए। लड़के कहते हैं कि यार मैं तो अस्सी तक ही पहुंच पाया, बस। जो बंदा ये बोल रहा है ना कि मैं तो अस्सी तक ही पहुंच पाया, सत्तर तक पहुंच पाया, वो बाकी कैंडिडेट से अपने आप ही पीछे हो गया। मतलब ही नहीं बनता यार। एक बंदा लास्ट तक जा रहा है, लास्ट में क्वेश्चन ऐसे आ रखे हैं, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो वो बंदा तो आपसे आगे निकल गया ना, भले ही वो हल्के क्वेश्चन थे या भारी क्वेश्चन थे, इससे मतलब नहीं है। आपको अटकना नहीं है, जो मैंने आपको बता दिया है।
आपको अटकना नहीं है बस।
मतलब एक बार पूरे पेपर में हो ही जाना है, मतलब लास्ट तक जरूर होके आना है। और हम लोग तो तीन चार राउंड मारते ही मारते थे, जिसकी वजह से हमारा जो माइंड सेट है मतलब इतना अच्छे से हो जाता है कि भाई अब कोई टेंशन नहीं है, अब तो जो करना था वो हो गया। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और बाकी चीज़ों पे जिन जो भी डाउट है आपके, मतलब किसी भी तरह का अगर कोई भी डाउट आता है तो आप लोग नीचे लिखिएगा, मैं आपको बताऊंगा हर चीज़ के, मतलब जो भी चीज़ें होती हैं, वीडियो बनानी है वीडियो ही बनाएंगे, आपकी कमेंट का रिप्लाई देना आपकी कमेंट का रिप्लाई देंगे। और हाँ, सिर्फ मैं आपको बता दूं, मैं खुद बता रहा हूँ, मैंने तीनों एग्जाम दिए हैं, एल पी जे ई सबसे डिफिकल्ट एग्जाम group d का ही था, ठीक है। तो इस, इस चक्कर में बिल्कुल मत रहना कि छोटी जॉब है इस वजह से हल्का आता है या भारी आता है, इस चीज़ के चक्कर में नहीं। स्टार्टिंग कैसा भी पेपर आ सकता है, हल्का भी आ सकता है, भारी भी आ सकता है, तो आप लोग बिल्कुल तैयार हो के, मतलब आप लोग तो पूरी तरीके से तैयारी करो और ऐसे रहो कि भाई कैसा भी आए फोड़ देंगे।
अब मैं बात, ठीक है।
बता देता हूँ आपको उस चीज़ का लॉजिक कि किस तरह से आपकी जो वैकेंसीज हैं वो बढ़ के एक लाख तीस हज़ार हो जा रही हैं, एक लाख हैं तो, या फिर पिछली बार जो साठ हज़ार वैकेंसी थी वो साठ हज़ार वैकेंसीज नहीं थी, वो ज़्यादा थी। उसके पीछे क्या रीज़न है, मैंने तुम्हें बताया कि भैया लड़के ज्वाइन करते नहीं हैं, कुछ लड़कों का क्या है कि वो ज्वाइन नहीं करते हैं, कुछ लड़कों का तो वेटिंग क्लियर होती है। अब मान लो डेढ़ गुना कैंडिडेट उन्होंने ले लिए, तो आपकी तरफ से बच्चे कितने जाएंगे, डेढ़ लाख बच्चे सेलेक्ट होंगे। डेढ़ लाख बच्चों में बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, जब कोई वैकेंसी साथ में आती है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वेटिंग क्लियर होगी ही होगी। क्यों? जैसे ए एल पी टेक्नीशियन में सिक्सटी फोर थाउजेंड वैकेंसीज थी, जैसे हमारा सिलेक्शन हुआ था ऐसे हमारे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनका group d में भी सिलेक्शन हुआ था, तो या तो उन्होंने अब छोड़ दी या उन्होंने उसी टाइम ज्वाइन नहीं किया ए एल पी के चक्कर में, या कुछ ने जे ई के चक्कर में ज्वाइन नहीं किया। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ होती रहेंगी। तो मतलब आपके पास वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं और कट ऑफ इतनी ज़्यादा जाने के चांसेस नहीं हैं, लग ही नहीं रहा है। मतलब कि इस बार तो मुझे लग रहा है कि सिक्सटी फाइव अगर आपके रॉ Marks हैं या सिक्सटी रॉ Marks हैं तो वो नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके सेवेंटी फाइव तक हो ही जाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और जैसे ही आपके सेवेंटी फाइव Marks होंगे तो बड़े आराम से इस बार सिलेक्शन हो जाना है, ठीक है। और जिस तरह का भी कोई भी डाउट आता है, कोई प्रॉब्लम आती है, आप लोग बिल्कुल शेयर करो और जो भी हो सकता है हम भी बताएंगे।
चार पांच चीज़ें मैंने बता दी आप लोगों को। जैसे ही आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो एग्ज़ाम में सबसे पहले यहीं से ये प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो, टेस्ट पेपर से ही। एग्ज़ाम में जैसे ही आपको जाना है तो गो थ्रू होना है पूरे पेपर में, ठीक है, और कम से कम दो से तीन राउंड मारने हैं। दूसरी चीज़, जो सब्जेक्ट वीक है उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आते हैं, जैसे मैथ्स में टेबल वेबल है, इन्हें ज़रूर कवर कर लेना है, सिंप्लीफिकेशन को देख लेना है। अगर किसी का मैथ्स वीक है तब, मतलब बिल्कुल नहीं छोड़ देना है सब्जेक्ट को। अब मान लो किसी की जीके वीक है तो वो भाई कुछ टॉपिक जरूर देखे जाओ कि कौन से खेल से कौन सा खिलाड़ी संबंधित है या फिर नोबेल क्या है, मतलब यार ऐसे ऐसे टॉपिक्स तो मत ही छोड़ो बिल्कुल, ठीक है। और फिर उसकी बाद आ-, बात आती है कि भाई रीजनिंग में है, तो रीजनिंग में भी कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे स्टेटमेंट कंक्लूजन है और, या स्टेटमेंट एंड अजम्पशन वाला टॉपिक है। इस तरह के बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं सब्जेक्ट वाइज वीडियो बनाऊंगा कि किस सब्जेक्ट को किस तरह से प्रिपेयर करना है, और आप लोग बड़े आराम से एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाओगे। और जो भी डाउट होते हैं आप लोग कमेंट करिएगा, और मैं कमेंट में बिल्कुल आपके एक एक चीज़ का जवाब दूंगा कि ये वाली चीज़ रह गई या नहीं रही, या कैसे करना है, इस वाले सब्जेक्ट को कैसे प्रिपेयर करना है, किसके लिए क्या पढ़ना है। देखो मैंने बता दिया तो मैं करंट के लिए, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर, अ, स्पीडी को देखो, स्पीडी बहुत अच्छी बुक है। दूसरी चीज़, कुछ ट्रिक्स बनाना शुरू कर दो। हाँ, एक चीज़ और बता दूं मैं, एक बार अगर मैथ्स आपने पढ़ लिया तो बार-बार उसे यूट्यूब पे चैनलों पे जा जा के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, उन्हीं नोट्स को पढ़ो, खुद से करो, बार-बार पढ़ोगे कुछ समझ नहीं आने वाला है। तीसरी चीज़ मैं बता देता हूँ कि भाई मैथ्स कवर हो गया या रीजनिंग कवर हो गई, आप अपने नोट्स को अगर बार बार रिवाइज करोगे ना तो बहुत अच्छे से कर पाओगे। लेकिन अगर यूट्यूब पे बार बार घूमते रहोगे या बार बार तुम वही सब्जेक्ट पढ़ते रहोगे तब आप नहीं कर पाओगे। एक बार बुक्स की तरफ भी जाके देखो कि बुक्स में क्या हो रहा है, आपको लगेगा कि यार ये तो बहुत, मतलब वही चीज़ यूट्यूब पे भी है, यही चीज़ यहाँ भी है, लेकिन यहाँ पे मैं कम टाइम में कर पा रहा हूँ क्योंकि तुम पहले पढ़ चुके थे। अगर आप पहले से पढ़ चुके हो किसी चीज़ को तो अब आप बहुत आसानी से कर पाओगे उसे, ठीक है। तो जहाँ पे मतलब आप एक घंटे की वीडियो देख रहे हो, वो एक घंटे का काम आप पंद्रह मिनट में कर लोगे अपनी नोट्स से। तो अपने नोट्स को भी प्रायोरिटी देनी ही देनी है, ठीक है। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर आपको सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं तो आप चैनल पे बने रहिएगा। मिलते हैं।